नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपको अपने YouTube channel Sandhyya humanist में। दोस्तों, मनरेगा मेट के लिए एक बहुत ही बड़ी सूचना लेकर आई हूँ। जी हाँ दोस्तों, मनरेगा महिला मेट 20 स्टेप में लगानी होगी अभिनय ऑनलाइन हाजिरी। यह नया आदेश जारी हो गया है जो कि लागू भी 25 जनवरी से हो चुका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इसकी पूरी जानकारी आपको देंगे और अगर आप इस चैनल Sandhyya Humanist पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं कि जो आपको 20 से अधिक हाजिरी लगाने के लिए बटन दबानी होंगी वो क्या-क्या, कैसे-कैसे दबानी होंगी, क्या नियम है। दोस्तों, ये सब आप जानकारी लेने के लिए ज़रूर इस चैनल पर बने रहिए और शेयर कर दीजिए। तो हम वीडियो को शुरू स्टार्ट करते हैं। भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय ने मनरेगा मजदूरों की हाजिरी में पारदर्शिता लाने के लिए N M M S app बनाई है। इसके ज़रिए कामगारों की हाजिरी लगाई जा रही है। ऐप से हाजिरी लगाने का कार्य कुछ पंचायत में शुरू हो गया है, जबकि कुछ पंचायतों में अभी नए मास्टर रोल ना निकलने से यह कार्य शुरू नहीं हुआ है। ऐप पर एक दिन की हाजिरी लगाने के लिए प्रधान, उप प्रधान और वार्ड सदस्यों को 20 से अधिक चरणों से गुजरना होगा। इसके बाद ही हाजिरी अपलोड होगी। महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के तहत कामगारों की हाजिरी अब national mobile monitoring software N M M S app पर लगेगी। ऐप से हाजिरी लगाने का कार्य कुछ पंचायतों में शुरू हो गया है, जबकि कुछ पंचायतों में अभी नए मास्टर रोल न निकलने से यह कार्य शुरू नहीं हुआ है। ऐप पर एक दिन की हाजिरी लगाने के लिए प्रधान, उप प्रधान, प्रधानों और वार्ड सदस्यों को 20 से अधिक चरणों से गुजरना होगा। इसके बाद ही हाजिरी अपलोड होगी। यह प्रक्रिया रोजाना हाजिरी लगाने के लिए दोहरानी होगी। भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय में मनरेगा मजदूरों की हाजिरी में पारदर्शिता लाने के लिए N M S app, app बनाई है। इसके ज़रिए कामगारों की हाजिरी लगाई जा रही है। ऐप पर हाजिरी लगाने के लिए ग्राम रोजगार सेवकों में प्रधानों, उप प्रधान, उप प्रधानों और वार्ड सदस्यों के लिए यूज़र आईडी और पासवर्ड तैयार किया गया है। हाजिरी लगाने से पहले पंचायत प्रतिनिधियों का प्रशिक्षण दिया जाएगा। दोस्तों, इसमें दो चरणों में आपको जो है हाजिरी लगाना होगा। तो हम आपको बताने जा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे हाजिरी लगानी होगी। दोस्तों, हाजिरी लगाने के लिए क्या स्टेप होंगे इसको हम बताने जा रहे हैं। नंबर एक होगा ऐप ओपन कर यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना होगा। नंबर दूसरा है ऐप में मनरेगा के साथ बनी तीन लाइनों पर क्लिक करना होगा। नंबर तीन है मास्टर रोल को डाउनलोड करना होगा। नंबर चार है डाउनलोड मास्टर रोल इश्यू डाटा। नंबर पाँच है मिले संदेश पर ओके बटन दबाना होगा। नंबर छः है बैक बटन दबाकर फिर से डाटा एंट्री ऑप्शन तक पहुंचना होगा। नंबर सात है डाटा एंट्री बटन पर क्लिक करना होगा। नंबर आठ है मास्टर रोल अटेंडेंस पर क्लिक करना होगा आपको। नंबर नौ है वर्क कोड सेलेक्टेड करना होगा। नंबर दस है मास्टर रोल नंबर सेलेक्ट करना होगा। नंबर ग्यारह है मास्टर रोल को ओपन करना होगा। नंबर बारह है मास्टर रोल में मजदूरों के नाम के आगे बने कॉलम पर क्लिक करना होगा। नंबर तेरह है लगाई गई हाजिरी को कंफर्म करना होगा। नंबर चार चौदह है ऐप पर बन, बने कैमरा बटन पर क्लिक कर फोटो खींचना और उसे सेव करना होगा। नंबर पंद्रह है दो बार बैक बटन पर क्लिक कर अपलोड करना, अपलोड डाटा पर पहुंचकर क्लिक करना होगा। नंबर सोलह है अपलोड अटेंडेंस पर क्लिक करना होगा। और नंबर दोस्तों दूसरे चरण की प्रक्रिया यह है। नंबर सात है, सत्रह है दोपहर की हाजिरी के लिए पुनः ऐप खोलकर वर्क कोड और मास्टर रोल ऐप सेलेक्ट करना होगा। नंबर अट्ठारह है डाटा एंट्री पर क्लिक करना होगा। नंबर उन्नीस है आफ्टरनून सेकेंड वर्कर्स फोटो पर क्लिक करना होगा। नंबर बीस है वर्क कोड और मास्टर रोल नंबर को सेलेक्ट करना हो के बाद ग्रुप फोटो को सेव करना होगा। नंबर इक्कीस है दोस्तों बैंक बटन के पीछे जाकर डाटा एंट्री से नीचे अपलोड डाटा पर क्लिक करना होगा। नंबर बाईस है अपलोड अटेंडेंस ग्रुप फोटो पर क्लिक करना होगा। नंबर तेईस है group photo afternoon number of record को अपलोड करना होगा। तो दोस्तों मैंने जैसे कि अभी बताया था कि आपको 20 स्टेप से ज़्यादा अपनी हाज़िरी लगाने के लिए गुजरना होगा। तो ये रहे 23 स्टेप जिसको आपको फॉलो, जिसको आपको अटेंडेंस लगाते टाइम करना है और दोनों चरणों में। तो दोस्तों मनरेगा मजदूरों की हाजिरी ऐप से ऑनलाइन लगाने का प्रावधान भारत सरकार के ग्रामीण विकास विभाग ने किया है। पंचायत प्रधानों, उप प्रधानों और आठ वार्ड सदस्यों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसके बाद ऑनलाइन हाजिरी सुनिश्चित कराई जा रही है। तो दोस्तों डॉक्टर निपुण जिंदल जिलाधीश कांगड़ा ने ये कहा है दोस्तों। तो ये रही आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ जिसे आप ज़रूर देखिए। और इस जो मैंने ये वीडियो आप लोगों को भेज रही हूँ, बना रही हूँ, इससे आप इस वीडियो को देखकर आप हाज़िरी अगर लगाना नहीं जानते हैं तो सीख जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जितना मैंने स्टेप बताया है तेईस स्टेप, स्टेप बाय स्टेप उसको करते जाइए, आपकी हाज़िरी लग जाएगी। लेकिन उसमें से एक भी स्टेप मिस नहीं होना चाहिए। अगर एक भी स्टेप स्टेप मिस होगा तो आगे का स्टेप आएगा ही नहीं। तो दोस्तों ये रही हाज़िरी के नियम क्या क्या है इसमें तेईस स्टेप और कैसे आपको करना है, तो सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।